हेलो स्टूडेंट्स, आज हम नया टॉपिक शुरू कर रहे हैं जो कि ANIMAL BEHAVIOUR का है। तो इसमें हम सबसे पहले जानेंगे ANIMAL BEHAVIOUR क्या चीज़ है। तो सबसे पहले DEFINITION की बात करें तो ANIMAL BEHAVIOUR में आती है आपकी सारी की सारी बिहेवियरल बायोलॉजी, और बिहेवियरल बायोलॉजी में हम स्टडी करते हैं कोई भी बायोलॉजिकल या इवोल्यूशनरी बेसिस क्या है किसी भी बिहेवियर का। तो वो सारे के सारे हम बायोलॉजिकल और इवोल्यूशनरी स्टडीज को करते हैं ताकि हम जान सके बिहेवियर क्यों हुआ है। और ये इसमें आपके बहुत सारे अदर नए डिसिप्लिन्स भी ऐड ऑन हो गए हैं। अब जो हम मॉडर्न बिहेवियरल बायोलॉजी पढ़ते हैं तो इसमें ETHOLOGY और कंपैरेटिव साइकोलॉजी के भी बहुत सारे नए डिसिप्लिन्स ऐड हुए हैं। ETHOLOGY को समझें तो ETHOLOGY को हम स्टडी ऑफ ANIMAL BEHAVIOUR भी कहते हैं, क्योंकि हम इसमें किसी भी एनिमल का नेचुरल रिस्पॉन्स जानने की कोशिश करते हैं उसके एनवायरनमेंट के स्टिमुलस से। ओके, तो उसके बाहर का एनवायरनमेंट कैसा है, उस एनवायरनमेंट के इम्पैक्ट में एक एनिमल किस तरीके का नेचुरल रिस्पॉन्स शो कर रहा है, वो सारी स्टडीज हम ETHOLOGY में करते हैं। ETHOLOGY जो है एक बायोलॉजी का न्यू फील्ड है और इस फील्ड में हम देखते हैं कि बहुत सारे डिसिप्लिन्स आते हैं related to ecology, genetics, environmental sciences, neurology, physiology, psychology and evolution. और इन सब की कलेक्टिव स्टडी से ही हम ETHOLOGY के किसी भी बिहेवियरल मैकेनिज्म को समझ सकते हैं। ओके, तो इसमें हम स्टडी कर रहे हैं biology, biological and evolutionary basis का बिहेवियरल बायोलॉजी में, और ETHOLOGY में हम कंप्लीट स्टडी कर रहे हैं ANIMAL BEHAVIOUR की। ETHOLOGY की बात करें तो इसमें हमारे दोनों तरीके के प्रोटोकॉल चलते हैं। एक हमारा लेबोरेटरी वर्क तो चलता ही है, साथ-साथ में हम फील्ड स्टडीज भी करते हैं। तो कोई भी एनिमल जो हमारा लेबोरेटरी में है उस पर पर्टिकुलर हम उसका बिहेवियर समझें या उसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन देखें तो वो लेबोरेटरी वर्क हुआ। लेबोरेटरी में जब हम उनसे करेंगे, और फील्ड में इन वाइल्डरनेस, जब हम उनके वाइल्ड एरियाज में जहाँ वो रह रहे हैं उसमें अगर स्टडी करें किसी भी एनिमल के बिहेवियर की, तो वो भी ETHOLOGY में हम करते हैं। ये इसमें हम बिहेवियर को अगर डिफाइन करें तो इसमें कोई भी चेंज जो कि एक्टिविटी में नजर आता है किसी भी ऑर्गेनिज्म के, किसके रिस्पॉन्स में, स्टिमुलस के। तो स्टिमुलस के रिस्पॉन्स में कोई भी एक्टिविटी में चेंज नजर आता है किसी भी ऑर्गेनिज्म के, तो उसे हम बिहेवियर कहेंगे। अब ये स्टिमुलस आपका इंटरनल भी हो सकता है या एक्सटर्नल भी हो सकता है। तो कोई भी इंटरनल कोई वेव है, कोई तरंग इंटरनली भी आपको मोटिवेट कर सकती है कोई पर्टिकुलर बिहेव करने के लिए, या फिर एक्सटर्नली आपका जो एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं वो भी यहाँ पे काम कर सकते हैं। नेक्स्ट, इसको हम अगर अच्छे से समझें तो हम ETHOLOGY में स्टडी करेंगे कि किस तरीके से एनिमल ने एक पर्टिकुलर बिहेवियर को डेवलप किया और उसे डेवलप करने से उस ऑर्गेनिज्म को क्या बेनिफिट हुआ और किस तरीके से वो इवॉल्व हुआ, किस तरीके से वो इस जनरेशन से नेक्स्ट जनरेशन में एंड सो फॉर जाता रहेगा। इसको हम कंप्लीटली स्टडी करते हैं ETHOLOGY में।
कुछ बिहेवियर्स होते हैं वो इनेट नेचर के होते हैं, यानी कि बाय बर्थ हमें मिलते हैं, हमारी जीन्स में होते हैं तो हमारे पेरेंट्स से हम तक आ जाते हैं, बाय बर्थ हमें मिलते हैं। कुछ बिहेवियर ऐसे होते हैं जो हम लर्न करते हैं, जिन्हें हम अक्वायर करते हैं और सीखते हैं हम उन्हें अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे। तो यहाँ पे हम देखें कई सारे बिहेवियर्स दोनों नेचर के होते हैं कि जो पेरेंट्स के पास, पेरेंट्स से ट्रांसमिट हुए हमारे पास जीन्स के फॉर्म में और तो शो हो रहे हैं बाय बर्थ, और कुछ आपने रिसेंटली सीखे होते हैं। तो जो भी ऑर्गेनिज्म है वो दोनों बिहेवियर के कॉम्बिनेशन से ही बनता है। बाय बर्थ भी उसके पास बिहेवियर आते हैं और वो लर्न बिहेवियर भी शो करता है। यहाँ पे हम देखें बिहेवियर नेचुरल सिलेक्शन को स्थापित करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो कोई भी ऑर्गेनिज्म नेचर में तभी सर्वाइव कर पाता है जब वो अपना बिहेवियर चेंज करता है। तो अगर नेचर में कुछ ड्रास्टिक चेंजेस आ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग अगर ऑर्गेनिज्म अपने आप को चेंज नहीं करता है तो, या फिर वो अपना बिहेवियर चेंज नहीं कर रहा है नेचर के अकॉर्डिंग, तो वो सर्वाइव भी नहीं कर पाता है। और इसीलिए वो ही ऑर्गेनिज्म फिट होता है नेचर में जो बिहेवियरल चेंजेस शो करता है। और बिहेवियर हमें हेल्प करता है सर्वाइव करने में भी और साथ-साथ में रिप्रोड्यूस करने में भी, अपनी नेक्स्ट जनरेशन बनाने में भी। एग्जाम्पल में हम देखें तो एक डॉग को हम देखें अगर, तो वो स्टार्ट कर देता है ड्रूलिंग अगर उसके सामने हम कोई भी फूड ले आए तो फूड अगर हम उसके सामने लाएँ तो वो जैसे ही फूड को देखता है तो उसे स्टिमुलस मिलता है, और स्टिमुलस पहले एक्सटर्नल होता है, पहले उसने बाहर से देखा फूड को और फिर वो इंटरनल उसके न्यूरॉन्स एक्टिवेट होते हैं और then उसके जो भी सलाइवा सलाइवरी ग्लैंड्स हैं वो मोटिवेट होते हैं टू स्टार्ट ड्रूलिंग, तो लार वो निकालने लगता है इस तरीके से। तो ये बिहेवियर किसी भी आप डॉग में देख सकते हैं और ये बिहेवियर शो करता है कि जो भी बिहेवियर है वो इंटरनल और एक्सटर्नल स्टिमुलाई के थ्रू, दोनों ही स्टिमुलाई के थ्रू होता है। Next history of animal behaviour की बात करें हम तो हम देखते हैं कि लगभग चालीस हजार साल पहले पेलियोलिथिक आर्ट्स में हमने देखा कि बहुत सारे केव पेंटिंग्स में हम देखते हैं एनिमल्स ग्रुप में शिकार कर रहे होते हैं और बहुत सारे हंटिंग और एनिमल का अकेला रहना या फिर ग्रुप्स में रहना, ये सारे केव पेंटिंग्स और पुरानी जो भी हमें कलाकृतियां मिलती हैं उसमें हम देखते हैं। इसके अलावा एरिस्टोटल ने सबसे पहले 384 बीसी में नेचुरल वर्ल्ड को काफ़ी ऑब्जर्व किया और उससे वो फैसिनेट होके उन्होंने कई सारे रिकॉर्ड्स मेंशन किए regarding mutualism, use of tools by animals या फिर ब्रूड पैरासिटिज्म को उन्होंने मेंशन किया। तो ये हम देख रहे हैं एक केव पेंटिंग है जो पेलियोलिथिक आर्ट को रिजेंबल कर रही है। इसमें हम देख रहे हैं ग्रुप्स में एनिमल जो है शिकार कर रहे हैं और कई सारे एनिमल्स जो हैं वो आइसोलेटेड वर्जन में रह रहे हैं। तो इस तरीके से केव पेंटिंग्स हमें बताती हैं कि एनिमल के कैसा बिहेव शो करता था।
नेक्स्ट ब्रूड पैरासिटिज्म हम देखें तो कई सारी बर्ड्स क्या करती हैं कि अपने अंडे किसी और बर्ड के घोंसले में जाके दे देती हैं। तो ये देख रहे हैं कि बर्ड के एग्स हैं, लेकिन ये किसी और बर्ड का एग यहाँ पे आ, किसी एग बर्ड ने रख दिया और ये अब बर्ड अपने जो भी चिक्स हैं उनको जब ग्रो करती रहती है तो इसको यही पता नहीं चलता काफी टाइम तक कि ये उसका अपना चिक नहीं है, क्योंकि she act like a mother. तो ये काफी बड़ा हो गया इससे साइज में, लेकिन even then she is feeding the baby. तो ये ब्रूड पैरासिटिज्म रिजेंबल करता है। नेक्स्ट है MUTUALISM. तो हम MUTUALISM के एग्जाम्पल तो कई सारे देखते हैं जिसमें एनिमल्स और प्लांट्स आपस में सहयोग बना के रखते हैं, तो ये आपसी समझ और आपसी संबंध जो है इनके बहुत अच्छे बने रहते हैं। जैसे फ्लावर को बेनिफिट मिलता है बी से कि उसका पॉलिनेशन हो जाता है और बी को बेनिफिट मिलता है फ्लावर से कि उसे नेक्टर मिल जाता है। ऐसे ही यहाँ पे हम देखें तो बफलो, बफलो में जो भी टिक्स या माइट्स होते हैं उनको ये बर्ड्स खा ले रही हैं और ये जो बर्ड है उनको बेनिफिट मिल रहा है, फूड इनको इजीली मिल जा रहा है इस बफलो की स्किन से in form of ticks and mites. Next William Harley ने, हार्वे ने सबसे पहले नेस्टिंग और ब्रूडिंग बिहेवियर जो बर्ड्स का था वो शो किया था और इसके अलावा वो किस तरीके से ब्रीडिंग बिहेवियर शो करती है ये भी इन्होंने मेंशन किया था। चार्ल्स डार्विन की बात करें तो उन्होंने ओरिजिन ऑफ स्पीसीज जो अपनी बुक लिखी थी उसमें उन्होंने सबसे पहले कम्युनिकेशन बिटवीन द ऑर्गेनिज्म को मेंशन किया। वहीं हम देखें 1872 में उनका जो पेपर आया था उसमें उन्होंने मेंशन किया था different expression of emotions in man and animals. Next आते हैं 1882 में जॉर्ज जॉन रोमांस ने एक बुक लिखी थी जो कि आर्ट एनिमल इंटेलिजेंस के ऊपर लिखी गई थी और इसमें इन्होंने एनिमल भी इंटेलिजेंट होते हैं ये सारी चीजें बताई थी। नेक्स्ट आया लॉयड मॉर्गन, तो इन्होंने बुक में मेंशन किया था comparative psychology of all the animals. इनकी बुक का नाम था introduction to comparative psychology. Next आए जैक्वेस लोएब, तो इन्होंने सबसे पहले मेंशन किया था ट्रोपिज्म और फोर्स्ड मूवमेंट के बारे में इन द ऑर्गेनिज्म। इसे समझते हैं हम ये क्या है। ट्रोपिज्म हम देखें तो कोई भी प्लांट अगर हम उसे इंडोर प्लांट है और वो नॉर्मल लाइट में ग्रो करता है तो होता क्या है कि अगर सब जगह अंधेरा होगा तो प्लांट उस तरफ ही अपने आप को बेंड कर लेगा जहाँ सनलाइट होगी। तो ये हो गया फोटोट्रोपिज्म का एक एग्जाम्पल। ऐसे ही हम देखें कुछ आपके इंसेक्ट होते हैं जो अधिकतर आपने देखा होगा लाइट जलाते ही सारे इंसेक्ट बल्ब के चारों तरफ जो है रेंगने लगते हैं। तो ये इस तरीके का इनका बिहेवियर ट्रोपिज्म शो करता है। नेक्स्ट है हर्बर्ट स्पेंसर जेनिंग्स ने सबसे पहले बिहेवियर ऑफ लोएस्ट ऑर्गेनिज्म को मेंशन किया था कि किस तरीके से छोटे ऑर्गेनिज्म बिहेव करते हैं और वो फीड कर लिए जाते हैं हायर ऑर्गेनिज्म के थ्रू। नेक्स्ट है डगलस स्पेल्डिंग जो थे उन्होंने behaviour of young chicks mention किया था, जिसमें हम देखते हैं कि यंग चिक्स अपने जो भी छोटे चूजे होते हैं वो अपने माँ या पिताजी के चारों तरफ ही घूमते रहते हैं, तो उनकी लाइफ वहीं तक सीमित होती है, लेकिन जैसे वो बड़े होते हैं तो ये बिहेवियर उनमें चेंज हो जाता है। नेक्स्ट है इवान पावलोव, तो इन्होंने ये सबसे पहले क्लासिकल कंडीशनिंग के बारे में बताया था, इसको हम आगे मेंशन करेंगे।
नेक्स्ट विलियम मैकडगलस, तो इन्होंने सोशल साइकोलॉजी के बारे में बताया था सबसे पहले। कार्ल एस लैशले, इन्होंने INSTINCTIVE BEHAVIOUR, जो भी इंस्टिंक्ट्स हैं हमारे, उसके बारे में बताया था। तो इवान पावलोव ने सबसे पहले क्या किया कि डॉग जो है उसे फूड सर्व किया, तो वो जैसे ही फूड को देखता था उसे सलाइवेशन स्टार्ट हो जाता था। Then, अ, उन्होंने डॉग को नॉर्मल कंडीशन में एक न्यूरल स्टिमुलस दिया जिसमें उन्होंने घंटी बजाते थे वो बार-बार डॉग के सामने। फिर उन्होंने इन दोनों स्टिमुलस को, जो कि आपके अनकंडीशनल स्टिमुलस था और न्यूरल स्टिमुलस था, इसको कंबाइंड वे में दिया। ओके, तो अब इन्होंने क्या किया, घंटी बजाई और फूड एक साथ सर्व किया, तो डॉग ने सलाइवेशन स्टार्ट कर दिया और ऐसा ये काफी टाइम तक करते रहे और इसके बेसिस पे अनकंडीशनल रिस्पॉन्स डॉग दिखाता रहा सलाइवेशन की फॉर्म में। फाइनली उन्होंने एक दिन क्या किया कि जब वो डॉग इस तरीके का बिहेवियर शो करने लगा तो उन्होंने एक दिन नेक्स्ट फेज में घंटी ही घंटी बजाई सिर्फ और एक कंडीशनल स्टिमुलस दिया, जिसके कारण डॉग के जो न्यूरॉन्स हैं वो वैसे ही बिहेव करने लगे कि अब फूड आ गया है और वो सलाइवेशन स्टार्ट कर देता है। तो ये हो गया conditional response of dog according to the food या according to the unconditional stimulus. तो यहाँ पे अभी हमने फूड नहीं दिया लेकिन even then dog start salivation. तो इवान पावलोव का एक्सपेरिमेंट था कंडीशनल रिस्पॉन्स के ऊपर। नेक्स्ट INSTINCTIVE BEHAVIOUR की बात करें तो INSTINCTIVE BEHAVIOUR में हम देखते हैं कि जो अगर हम मकड़ी के जाले देखें तो हम बार-बार मकड़ी का जाला अगर निकाल भी दें तो तुरंत मकड़ी अपना जाला दोबारा से बनाना शुरू कर देती है। तो ये उसकी इंस्टिंक्ट है कि जैसे उसका जाला टूट गया तो वो दोबारा से अपना जाला बनाएगी। ऐसे ही इंस्टिंक्ट होती है कि ये जो फीमेल है जैसे इसका न्यूबॉर्न बेबी होता है तो ये कंगारू अपना ब्रूडिंग पाउच में इस बेबी को रखता है और जो इंस्टिंक्ट होता है इस बेबी का वो ये होता है कि ये अब इस पाउच से बाहर नहीं आएगा क्योंकि अनडेवलप्ड है, तो इसको इस पाउच में ही रहना है। तो अभी जैसे लॉकडाउन चल रहा है तो इसके लिए लॉकडाउन की तरह हो जाता है कि इसे इस पाउच में ही रहना है, इससे बाहर नहीं जाना है। अब सोचो ये बाहर निकलने लगे तो क्या होगा, इसकी ग्रोथ भी नहीं होगी और हो सकता है इसकी डेथ भी हो जाए। तो ये इसका INSTINCTIVE BEHAVIOUR है, इसे कोई नहीं समझाता है, पढ़ाता है कि आप अंदर रहो, ये अंदर रहता है। This one is the instinctive behaviour. Next हम देखें कैपनर्स ने बिहेवियर ऑफ प्लेनेरियंस सबसे पहले मेंशन किए थे, जबकि कार्ल वॉन फ्रिश को हम देखें तो इन्होंने डांस ऑफ हनी बी, जिसे हम वॉगल डांस भी कहते हैं, वो मेंशन किया था। नेक्स्ट आते हैं निकोलस टिनबर्गन, कॉनराड लॉरेंस और कार्ल वॉन फ्रिश, तो जिन्होंने डांस ऑफ हनी बी भी मेंशन किया है। इन तीनों को कोलेबोरेशन में नोबेल प्राइज मिला था फिजियोलॉजी और मेडिसिन का 1973 में। और इन तीनों ने 1930 में अपना वर्क किया था related to ethology, behaviour of animals. और इनका भी, इनका जो भी वर्क था वो डील करता था कि एनिमल्स किस तरीके से कम्युनिकेट करते हैं, उनमें क्या इमोशंस होते हैं, वो किस तरीके के वातावरण में रहते हैं, वो क्या सीखते हैं और किस तरीके के सेक्सुअल बिहेवियर्स वो शो कर रहे हैं। इसके ऊपर इन्होंने ये कंप्लीट स्टडी किया था। यहाँ पे हम देखें न्यूरो ETHOLOGY एक नया फील्ड था जिसमें कि जो भी एनिमल है उसके न्यूरॉन्स और किस तरीके से फंक्शन कर रहे हैं ये डायरेक्टली शो करता है कि किस तरीके का बिहेवियर वो शो करेगा। ओके, तो उसे हम न्यूरो ETHOLOGY कहते हैं, जिसमें न्यूरॉन के स्ट्रक्चर और फंक्शन में बदलाव के कारण एनिमल का बिहेवियर बदलता रहता है। तो बिहेवियर ऑफ प्लेनेरियंस हम देखें तो प्लेनेरिया जो है वो जब भी उसे रीजनरेट करना होता है तो अपनी बॉडी को इस तरीके से पीसेस में तोड़ देता है। तो ये एक बिहेवियर पैटर्न है प्लेनेरिया का कि उसे रिप्रोडक्शन करना होता है तो वो बार-बार इसी तरीके का फिनोमिना शो करेगा। जबकि अब ये न्यू वंस हैं तो इन्हें नहीं पता इनके पेरेंट ने किस तरीके से इन्हें बनाया था, इवन then ये इनके पास इस तरीके का बिहेवियर होता है कि ये नेक्स्ट जनरेशन प्रोड्यूस करने के लिए अपने आप को इसी तरीके से पीसेस में तोड़ते हैं। नेक्स्ट कॉनराड लॉरेंस, जिन्हें नोबेल प्राइज मिला था ANIMAL BEHAVIOUR के लिए, तो ये इन्होंने सबसे पहले इम्प्रिंटिंग बिहेवियर के बारे में बताया था कि अगर हम बर्ड को देखें तो बर्ड के चिक्स उसके पीछे पीछे इस तरीके से इम्प्रिंट्स शो करते हैं, उसके पीछे पीछे चलते रहते हैं। और अगर हम इस फीमेल को रिप्लेस कर दें किसी इंडिविजुअल से, तो अगर कोई मैटरनल लव इन चिक्स को दे तो ये चिक्स उसको भी फॉलो करने लगते हैं। This one is the imprinting behaviour. Next Nicholas Tinbergen ने क्या किया था कि उन्होंने सबसे पहले क्या आ, कारण है किसी बिहेवियर का, या फिर किस तरीके से बिहेवियर का विकास हुआ है, या फिर क्या जो बिहेवियर है उसका क्या काम है, जो भी बिहेवियर बना है वो क्या, क्या काम है उसका, क्या यूज है उसका, या फिर बिहेवियर की उत्पत्ति कैसे हुई है, इस जनरेशन से नेक्स्ट जनरेशन में वो बिहेवियर कैसे जा रहा है। तो ये सारी चीजें को कलेक्टिवली निकोलस टिम्बर्गन ने मेंशन किया था कि ये सारी चीजें आपस में रिलेटेड होती हैं, related to the animal behaviour, और यही सब मिलके एनिमल के बिहेवियर को बनाती हैं। नेक्स्ट है कार्ल वॉन फ्रिश, जिन्होंने dancing pattern of honey bee को सबसे पहले मेंशन किया था। तो इसमें देखें हम कि हनी बी एक स्पेसिफिक डांस पैटर्न शो करती है, जैसे वॉबल डांस हम कह रहे हैं। तो ये क्या करती हैं, अपनी लोकेशन, किसी भी फ्लावर की लोकेशन बताना हो या कहाँ पे फूड है ये सब कुछ बताना हो तो इसके लिए एक specific type of dance show करती हैं, जिसमें ये एंगल और कितनी दूरी है या किस एंगल पे फूड प्रेजेंट है ये सब कुछ बताती है थ्रू द डांस। तो यहाँ पे हम देखें ये पहले मूवमेंट शो कर रही है, ये हनी बी डांस कर रही है स्पेसिफिक काइंड ऑफ डांस, और ये हनी बी इस तरीके से मूव कर रही है, फिर ये स्पेसिफिक काइंड ऑफ डांस कर रही है और फिर इधर मूव कर रही है। तो इस तरीके से इनका डांस पहले इधर और फिर इधर, देन इधर एंड देन इधर, इस तरीके से ये वॉबल डांस अपना शो करती रहती हैं। और इनके एंगल्स किस बेसिस पे या फूड कहाँ कितनी दूरी पे प्रेजेंट है उसके बेसिस पे ये उतनी बार डांस करती हैं। तो नॉर्मली अगर 100 मीटर की दूरी बतानी है तो ये क्या करेंगी, लगभग दस बार डांस करेंगी, और अगर इन्हें उससे ज़्यादा की दूरी बतानी है तो ये उतनी बार डांस करती रहेंगी। ओके, तो इस तरीके से इनका डांसिंग पैटर्न होता है ANIMAL BEHAVIOUR OF BEES में। SCOPE OF ANIMAL BEHAVIOUR की बात करें तो इसके थ्रू हम अपनी जो भी जिज्ञासा है हमारी एनिमल्स को जानने की, वो हम पूरी कर सकते हैं। उसके अलावा हम यहाँ पे अच्छी अंडरस्टैंडिंग बना सकते हैं दूसरी स्पीसीज के साथ, तो उनको पहचान सकते हैं कि वो हमारे लिए खतरनाक तो नहीं है या वो हमारे लिए फायदेमंद है, तो इस ये भी हम क्रिएट कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पे हमारा जो सर्वाइवल है वो डायरेक्टली डिपेंड करता है कि हम दूसरी स्पीसीज को कितना समझते हैं। तो जो हमारे लिए हानिकारक है स्पीसीज, हम उनको अधिकतर पसंद नहीं करते हैं। जैसे कोई नरभक्षी हो जाए बाघ, तो हम उसे मारते हैं, लेकिन अगर कहीं हम देखते हैं कि टाइगर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं जिसमें कि हम बहुत सारे टाइगर्स को बचा रहे हैं, तो ये हमारी एक अंडरस्टैंडिंग होती है स्पीसीज को के बिहेवियर के थ्रू कि वो हमारे लिए कितना बेनिफिशियल है या कितना नुकसानदेह है। नेक्स्ट हम मैनेज कर सकते हैं स्पीसीज को कि वो हमारा फूड है या फिर वो पेस्ट है या फिर वो हमारे इकोसिस्टम को बेनिफिट कर रहा है या लॉस पहुँचा रहा है, या फिर वो इंडेंजर्ड स्पीसीज की कैटेगरी में तो नहीं आ गया। तो इन सब चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं हम through studying the behaviour of animal. यहाँ पे नेक्स्ट हम देखें तो और क्या कर सकते हैं हम, हम अपने खुद के बिहेवियर को समझ सकते हैं कि हम किस तरीके से बिहेव करते हैं और किस तरीके से हमारा न्यूरल कंट्रोल होता है अपनी किसी भी एक्टिविटी में। तो यहाँ पे हम जैसे देखें कि एनिमल किस तरीके से सोशल ग्रुप्स बनाते हैं, सीखते हैं कोई भी चीज़ या फिर कोई भी चीज़ को परफॉर्म करते हैं, वो सारी की सारी एक्टिविटीज़ कैसे करते हैं और इन सारी एक्टिविटीज़ का डेवलपमेंट कैसे होता है और किस तरीके से न्यूरल कंट्रोल होता है इन सारी एक्टिविटीज़ के लिए। स्पेसिफिकली हम स्पीच की बात करें, हम बोल कैसे पा रहे हैं, न्यूरल कंट्रोल कैसा है, जो हम देख रहे हैं वही हम कैसे रिमाइंड दोबारा से अपना बोल पा रहे हैं, वो सब चीज़ें हमारी समझ सकते हैं हम through ANIMAL BEHAVIOUR studies. Next है, ये जो ANIMAL BEHAVIOUR है, ETHOLOGY है, ये एक इंपॉर्टेंट ब्रिज बनाती है बायोलॉजी और इकोलॉजी के बीच में। अब कैसे, बायोलॉजी में हम किसी भी एनिमल के मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर को समझ सकते हैं और इकोलॉजी के थ्रू हम यहाँ पे किसी भी ऑर्गेनिज्म के फिजियोलॉजिकल फंक्शंस को समझ सकते हैं। ओके, तो किस तरीके से वो फंक्शन बिहेव कर रहा है, क्या कार्य वो कर रहा है और किस तरीके की उसकी संरचना है, ये हम समझ सकते हैं ETHOLOGY के थ्रू। नेक्स्ट, ये एक इंपॉर्टेंट लिंक बनाती है किसी भी ऑर्गेनिज्म और उसके एनवायरनमेंट के बीच में। जैसे कि यहाँ पे हम किसी भी ऑर्गेनिज्म के नर्वस सिस्टम किस तरीके से बिहेव करता है अगर वो पर्टिकुलर इकोसिस्टम में है तो, तो नर्वस सिस्टम और इकोसिस्टम के बीच का भी एक इंपॉर्टेंट लिंक ये होता है। तो किस तरीके से उसके न्यूरॉन्स फंक्शन कर रहे हैं और किस तरीके से वो बिहेव कर रहा है एक इकोसिस्टम में, ये सब भी जान सकते हैं। नेक्स्ट, बिहेवियर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है किसी भी ऑर्गेनिज्म की लाइफ का, एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है बिहेवियर। इसके थ्रू हम अपने एनवायरनमेंट, आसपास के वातावरण में हम अच्छा सा सामंजस्य बना सकते हैं और उससे इंटरेक्ट कर सकते हैं।
अब देखो जो भी हमारा बिहेवियर साइंस है इसके थ्रू हम दूसरे स्टडीज भी कर सकते हैं, दूसरे सब्जेक्ट को भी समझ सकते हैं, जैसे anthropology, sociology, psychology, environment, evolution, sociobiology, इन सबको भी हम समझ सकते हैं by using the particular ANIMAL BEHAVIOUR science. Next है ETHOLOGY में हम न्यूरो साइंसेस को भी आ, समझ सकते हैं। ETHOLOGY के थ्रू बहुत सारी हमारी न्यूरो साइंसेस की स्टडीज भी रिवील होती हैं। अब क्या है कि हम यहाँ पे समझ सकते हैं कि किसी भी एनवायरनमेंट के इम्पैक्ट में हमारे न्यूरॉन्स किस तरीके से अपना स्ट्रक्चर और फंक्शन चेंज कर रहे हैं। ओके, और फिर हम वो जो हमारे न्यूरॉन्स हैं वो उनके स्ट्रक्चर और फंक्शंस के चेंज होने के कारण हम किस तरीके से बिहेव कर रहे हैं, हमारा क्या व्यवहार है फिर, तो उसे हम स्टडी करते हैं थ्रू ETHOLOGY. ओके, नेक्स्ट है हमारा जो भी बिहेवियरल पैटर्न है, जैसे स्पेसिफिकली हम देखें रिप्रोडक्टिव बिहेवियर, तो इस, इसके थ्रू हम जान सकते हैं कि कोई भी हमारी एक्सटिंक्ट हो चुकी स्पीसीज है या फिर इंडेंजर्ड स्पीसीज है, उसको कैसे हम उसमें कैसे improved version of breeding method निकाल सकें ताकि उनके जो भी विलुप्त है होने वाली स्पीसीज है वो विलुप्त ही ना हो। तो ये सब हम तभी पता कर सकते हैं जब हम किसी भी ऑर्गेनिज्म के रिप्रोडक्टिव बिहेवियर को अच्छे से समझ लें। नेक्स्ट स्टडी ऑफ बिहेवियर में हम देखें तो कई सारे बेनिफिट्स और भी होते हैं जो कि ह्यूमन को डायरेक्ट या इनडायरेक्ट हेल्प पहुंचाते हैं। जैसे एग्जांपल के फॉर्म में हम देखें this one is a toad. अब साइंटिस्ट थे ग्रांट एंड हैलिडे, इन्होंने 2010 में एक स्टडी किया जिसमें ये टोड हमें बताता है कि किस तरीके से अर्थक्वेक अब आने वाला है। तो अर्थक्वेक आने वाला है, इस तरीके का सिग्नल ये हमें टोड देता है। होता क्या है कि ये टोड आइडेंटिफाई करता है कोई भी सीज्मिक वेव्स को, और उस सीज्मिक वेव्स को आइडेंटिफाई करने के बाद ये पर्टिकुलर वोकल रिस्पॉन्ड शो करता है। ये वोकल रिस्पॉन्ड जो है काफी अलग होता है जो इसके नॉर्मल वोकल रिस्पॉन्स होते हैं उनके कंपैरिजन में। अब इसी वोकल रिस्पॉन्स को हम डिटेक्ट करते हैं और हमें पता चलता है कि अभी अर्थक्वेक आने वाला है या फिर टोड ने सीज्मिक वेव्स को सुन लिया है या परख लिया है, तो अब हमें सतर्क रहना है। इस तरीके से और भी एग्जाम्पल्स हम देखते हैं कि फोकलोर स्टडीज हैं जो कि हमारे पुराने पूर्वज हमें बताते हैं कि बहुत सारे झुंड जब चिड़ियाओं के एक साथ बोलने लगे तो भूकंप आने वाला है, और, और भी बहुत सारे जैसे कि कोई कुत्ता रोने लगे तो भूकंप आने वाला है, इस तरीके के फोकलोर्स हम कई सारे और भी सुनते हैं। वो भी ANIMAL BEHAVIOUR का ही एक बेनिफिट है जो ह्यूमन को मिलता है। अ, लेकिन उनकी कोई साइंटिफिक स्टडी अभी तक, अ, हुई नहीं है, कई सारी की हो रही है। तो that's all about the ANIMAL BEHAVIOUR.